हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सीटेट एग्जाम से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके NCERT EVS से रिलेटेड होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप सीटेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए एक बार लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक है हमारा शीत निद्रा जीव। तो शीत निद्रा जीव कौन कौन से होते हैं, जैसे कि छिपकली, सांप और बिच्छू। ये आपके शीत निद्रा जीव माने जाते हैं क्योंकि ये सर्दियों के मौसम में शीत मुद्रा में चले जाते हैं कम से कम छः छः महीने के लिए। अब हम बात करते हैं सांप के बारे में। तो सांप के शरीर का तापमान जितना अधिक होता है, भोजन उतना जल्दी पचाता है। नेक्स्ट है आपका स्लॉथ के बारे में। तो सप्ताह आपसे पूछा जाता है कि सप्ताह में एक बार शौच करने वाले जीव का नाम बताइए, तो आंसर होगा स्लॉथ, क्योंकि ये दुनिया का सबसे आलसी जीव होता है। इसकी औसत आयु 40 वर्ष मानी जाती है और अपने जीवन में कुल ये 8 पेड़ों पर निवास करता है। यह एक पेड़ पर लगभग 5 वर्ष का समय व्यतीत करता है। यह जिस पेड़ पर रहता है उसी की पत्तियां खाता है और यह एक शाकाहारी जीव माना जाता है। यह एक अच्छा तैराक भी माना जाता है और ये भालू के जैसा दिखता है, परंतु ये भालू नहीं होता। यह दक्षिणी अमेरिका और मध्य अमेरिका में पाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पंछियों के बारे में। तो ज़्यादातर पंछियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। पंछी एक ही समय में एक से अधिक वस्तु पर नज़र डाल सकते हैं। जब पंछी अलग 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 देखते हैं यानी अगल बगल देखते हैं तो वे एक साथ एक से अधिक वस्तु पर नज़र डाल सकते हैं, लेकिन जब वे सामने देखते हैं तो नज़र एक वस्तु पर ही होती है। ये गर्दन का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इनके आंखों की पुतली घूम नहीं पाती है। ये अंडे देने के लिए घोंसले का निर्माण करते हैं। अंडे देने के बाद चूजों के बड़े होने के पश्चात ये घोंसले को छोड़ देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपका परवल मेथी भारत में ये किस देश से आए हैं? तो भारत में ये देसी उत्पाद माने जाते हैं। मिर्च की बात करें तो मिर्च आपका दक्षिण अमेरिका से आई है, आलू पुर्तगाल से आए हैं, सोयाबीन आपका चीन देश से आई है। भारत का सोया प्रदेश किसे कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश को कहते हैं हम भारत का सोया प्रदेश, क्योंकि यहाँ पर सोया बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्पादित होती है। नेक्स्ट है आपका भारत का टाइगर स्टेट। तो ये एमपी को कहा जाता है यानी मध्य प्रदेश को। भारत का हृदय भी कहा जाता है आपका मध्य प्रदेश को। भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है मुंबई को। भारत की माया नगरी भी कहा जाता है मुंबई को। भारत का हॉलीवुड सिटी कहा जाता है मुंबई को। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं अलबरूनी। तो अलबरूनी ने अपनी यात्रा का विवरण एक पुस्तक में दिया।
पुस्तक का नाम है तहकीक हिंद या फिर किताबुल हिंद। इसमें भारतीय संस्कृति और सभ्यता का वर्णन इसने किया। सबसे बेहतर वर्णन इसने तालाब का लिखा। भारत के लोग इसने लिखा, भारत के लोग तालाब बनाने में माहिर हैं। तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनते थे। बैठने और विश्राम और समय व्यतीत करने के लिए और तालाब में चढ़ने व उतरने के लिए अलग अलग सीढ़ियों का इस्तेमाल किया गया था। अलबिरूनी उज्बेकिस्तान से भारत आया हुआ था। आपसे एक क्वेश्चन बनता है कि दड़की माई का संबंध भारत के किस राज्य से है? तो इनका संबंध है भारत के राजस्थान राज्य से और राजस्थान में अलवर जिले से संबंधित हैं। इन्होंने पुराने कुएं और तालाबों को साफ करके वर्षा जल का संग्रहण किया। इन्होंने पशुपालन प्रारंभ किया। यह इनकी आजीविका का बड़ा साधन बना। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपसे, दांडी यात्रा की घटना कब हुई थी? तो ये हुई थी आपका 12 मार्च 1930 को। महात्मा गांधी जी के द्वारा नमक कानून का विरोध करने के लिए इसे शुरू किया गया था और इन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि नमक जैसी स्वदेशी वस्तु पर कर कैसा। साबरमती आश्रम से दांडी तक इन्होंने ये यात्रा शुरू की। और आपका शहीद दिवस दो दिन मनाया जाता है। तीस जनवरी को आपका महात्मा गांधी जी की हत्या हुई थी और 1948 में इनकी हत्या हुई थी। और 23 मार्च को भी आपका शहीद दिवस मनाया जाता है क्योंकि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को इनको फांसी दी गई थी तेईस जनवरी वो सॉरी तेईस मार्च 1931 में। अब आपसे पूछा जाता है कि एनीमिया के उपचार क्या-क्या हैं। तो एनीमिया के उपचार के लिए गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां, क्योंकि इनमें लोह तत्व पाया जाता है। जब शरीर में लोह तत्व की कमी होती है तो लोह तत्व की कमी को दूर करने के लिए आपका इन सब्जियों को यानी इन पदार्थों को लिया जाता है, जैसे कि आंवला, गुड़ और हरी पत्तेदार सब्जियों को। यानी लोह तत्व की कमी से आपका एनीमिया होता है। इसमें इसके जो लक्षण हैं वो होता है सिर दर्द, बदन दर्द, मांसपेशियों का टूटना। नेक्स्ट है आपका पहाड़ चढ़ते समय ग्रुप लीडर की जिम्मेदारी क्या-क्या होती है। तो ग्रुप लीडर को हम शेरपा भी कहते हैं। ये सामान उठाने में मदद करते हैं, ग्रुप में सबके पीछे चलता है, जो ना चल पाए उसे हाथ पकड़कर चढ़ाना, सबके खाने पीने का इंतजाम देखना, सबके रुकने विश्राम करने की जगह ढूंढना, ये सभी होता है आपका ग्रुप लीडर का काम यानी शेरपा का काम। अगला क्वेश्चन बनता है आपका, क्वेश्चन आपका एग्जाम में आता है, खेजड़ी वृक्ष के बारे में सही कथनों को चुनिए। तो उसमें आपके ऑप्शन दिए हुए होते हैं, तो इसके जो राइट ऑप्शन बनेंगे, राइट पॉइंट के बारे में हम बात करते हैं। यह वृक्ष मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है। यह राजस्थान राज्य का राजकीय वृक्ष है।
इसे अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती है। यह छायादार वृक्ष है। इसकी छांव में बच्चे खेलते हैं। इसकी छाल से दवा और फली से सब्जी बनाई जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हाथी के बारे में। तो वयस्क हाथी एक दिन में एक क्विंटल से भी अधिक पत्ते और झाड़ियाँ खा सकता है। हाथी दिन में दो से चार घंटे सोते हैं। हाथी बहुत कम आराम करना पसंद करते हैं। तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन सामान्यतः दो क्विंटल यानी 200 किलोग्राम होता है। NCERT में हाथी को हम नंदू हाथी कहते हैं। हाथी के शरीर का सबसे मुलायम भाग होता है कनूले। हाथी को नियंत्रित करने वाला व्यक्ति आपका महावत कहलाता है। नेक्स्ट टॉपिक हम बात करते हैं सांप के संदर्भ में। तो हमारे देश में केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं, जैसे कि नाग, करेंत, अफाई और दुबैया। नाग, जिसे हम कोबरा के नाम से जानते हैं, ये जहरीले सांपों का एक प्रकार होता है। जहरीले सांप के दो खोखले दांत पाए जाते हैं। जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो जहर इन खोखले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में चला जाता है। सांप के काटने की दवाई सांप के जहर से बनाई जाती है, जिसे हम सीरम कहते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक नेपेंथिस या घटपर्णी पौधा के बारे में। तो यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है। इसका आकार घड़े के जैसा होता है और इसका मुंह पत्तियों से ढका हुआ होता है। यह कीड़े मकोड़े, मेंढक, चूहे आदि को फंसा करके खा जाता है। इन्हें खींचने के लिए ये मोहक गंध यानी खुशबू निकालता है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका बाघ। तो प्रत्येक वर्ष 29 जुलाई को बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह भारत के साथ बांग्लादेश, मलेशिया, कोरिया का राष्ट्रीय पशु है। इसकी औसत आयु लगभग 26 वर्ष मानी जाती है। इसकी मादा का गर्भधारण काल साढ़े तीन महीने का होता है। यह एक साथ तीन से चार बच्चों को जन्म देता है। बाघ की अधिकतम आवाज़ 18 हर्ट्ज होती है। यह पैंसठ किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। बाघ तीस फीट लंबी छलांग लगा सकता है और ये बारह फीट ऊंची छलांग लगा लेता है। इसके बच्चे का वजन 500 ग्राम से 1500 ग्राम यानी डेढ़ से दो किलो तक हो सकता है। भारत का ये राष्ट्र पशु माना जाता है। बाघ शक्ति एवं जुझारूपन का प्रतीक माना जाता है। इनके शरीर पर काली व पीली धारियां पाई जाती हैं और बाघ के शरीर पर पाई जाने वाली धारियां मनुष्य के फिंगरप्रिंट की तरह यूनिक होती हैं। पूरी दुनिया में सर्वाधिक बाघ अफ्रीका महाद्वीप में पाए जाते हैं। भारत में सर्वाधिक बाघ आपका मध्य प्रदेश राज्य में पाए जाते हैं, इसलिए मध्य प्रदेश को हम टाइगर स्टेट के नाम से भी जानते हैं।
भारत में बाघों की दूसरी सबसे बड़ी जनसंख्या कर्नाटक राज्य में पाई जाती है। भारत में बाघों को संरक्षित करने के लिए 1973 ईस्वी में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था। पूरी दुनिया में बा, बाघों का शिकार व उनके अंगों का व्यापार पूरी तरह से प्रतिबंध है। बाघों के समूह को हम स्ट्रीक कहते हैं। मांसाहारी जीवों में बाघ तीसरा सबसे बड़ा जीव है, जबकि यह बिल्ली प्रजाति का सबसे बड़ा जीव माना जाता है। पृथ्वी पर सबसे बड़े आकार के बाघ साइबेरियन बाघ होते हैं। बाघ के शरीर में सबसे मजबूत उसकी टांगें होती हैं। यह मरने के पश्चात कुछ समय तक अपनी टांगों पर खड़ा रह सकता है। इसके पैर का तलवा गद्देदार होता है। वे बिना आहट से अपने शिकार तक आसानी से पहुंच सकते हैं। यह पूर्णतः मांसाहारी जीव है जिसका पसंदीदा भोजन जंगली भैंस, सुअर, हिरन आदि होते हैं। बाघ का वजन तीन किलोग्राम तक हो सकता है। ध्रुवीय भालू के बाद सभी मांसाहारी में दूसरे स्थान पर बाघ का सबसे बड़ा स्थान होता है। बाघ एक रात्रिचर जीव माना जाता है क्योंकि यह अपना अधिकांश शिकार रात्रि में करता है। इसकी दृष्टि मनुष्यों की तुलना में दो गुना ज़्यादा होती है। बाघ के कान के पीछे एक धब्बा होता है जिससे उसकी माँ उसके धब्बे से उसे पहचानती है। वयस्क होने पर यह धब्बा गायब हो जाता है। बाघ भिन्न भिन्न प्रकार की आवाज़ निकालने में माहिर होता है और यह दूसरे बाघों से संवाद के लिए भी दहाड़ता है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक गेंडा। तो स्थल मंडल पर दूसरा सबसे बड़ा या भारी जीव ये माना जाता है। गेंडे की औसत आयु लगभग 50 वर्ष होती है। इसका जो सींग है वो नाक के ऊपर पाया जाता है। यदि सींग टूट जाए तो नया सींग आता है और इसका सींग उसी तत्व का बना होता है जिस तत्व का हमारा नाखून। गेंडा एक सींग या दो सींग का भी हो सकता है। इसकी मादा का गर्भधारण काल 16 माह का होता है। रफ्तार इसकी होती है 50 किलोमीटर पर घंटा। इसके चमड़े की मोटाई होती है डेढ़ सेंटीमीटर। यह एक शाकाहारी जीव माना जाता है। गेंडे के झुंड को क्या कहते हैं? तो क्रेस कहते हैं इसके झुंड को। काले गेंडे आपस में लड़ते रहते हैं। इसके नर की 50 परसेंट मृत्यु लड़ने की वजह से होती है और मादा की जो मृत्यु है वो 30 परसेंट होती है। इस इसका गर्भधारण काल 14 से 18 महीने का माना जाता है। इसके बच्चे कितने समय में समूह को छोड़ देते हैं? तो इसके बच्चे दो से चार साल में समूह को छोड़ देते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक जिराफ के बारे में। तो पृथ्वी का सबसे ऊंचा जानवर ये माना जाता है। ऊंचाई लगभग पाँच मीटर मानी जाती है। आयु लगभग पच्चीस साल मानी जाती है। एक दिन में सामान्य जिराफ पैंतीस किलो पत्तियां खा सकता है। आनुवांशिकता का अध्ययन करने के लिए या आनुवांशिकता का पता लगाने के लिए जिराफ पर किसने प्रयोग किया? तो लेमार्क ने प्रयोग किया था। जब यह चलता है तब इसके एक तरफ के दोनों पैर पहले आगे बढ़ते हैं, इसके बाद दूसरी तरफ के दोनों पैर आगे बढ़ते हैं। इसकी मादा खड़े होकर बच्चे को जन्म देती है। जन्म के एक घंटे बाद ही इसके बच्चे चलने लगते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका पेंगुइन। तो यह जीव पक्षियों से थोड़ा अलग होता है, यह न उड़ने वाला पक्षी है, यह पानी में तैर सकता है या बर्फीले इलाके में अधिक पाया जाता है। जलवायु के आधार से हम कह सकते हैं तो यह बर्फीले इलाके में ही पाया जाता है। यह अंडे देता है। नर पेंगुइन अंडे की देखभाल करता है। यह सामान्यतः समूह में पाया जाने वाला पक्षी होता है। पेंगुइन एक मांसाहारी पक्षी है जो अधिकांश समुद्री मछली को खाता है। तीस तीस मछली ये एक दिन में खा जाता है। कंकड़ पत्थर को भी ये खा लेता है। क्लाइमेट यानी जलवायु को, जलवायु स्थान को छोड़कर ये कहाँ पे पाया जाता है? ये तो ये दक्षिण Africa, New Zealand, Antarctica, Argentina, Chile और ऑस्ट्रेलिया आदि स्थानों पर पाया जाता है। 25 अप्रैल को विश्व पेंगुइन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका व्हेल। तो यह पानी में रहती है और स्तनधारी जीव है क्योंकि यह बच्चों को जन्म देती है। ब्लू व्हेल पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे बड़ा जीव है। यह फेफड़ों से सांस लेती है। इसकी आयु लगभग नब्बे वर्ष मानी जाती है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो नेक्स्ट टॉपिक है आपका डॉल्फिन। यह पानी में रहती है और बच्चों को जन्म देती है, इसीलिए स्तनधारी श्रेणी में रखा गया है। आयु लगभग इसकी पचास साल मानी जाती है। अंधी डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव माना जाता है। एग्जाम्पल के लिए हम बात करें तो समुद्र में पाई जाने वाली डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव नहीं माना जाता, बल्कि प्रयागराज से हल्दिया के बीच में अंधी डॉल्फिन जो पाई जाती है, जिसे हम सुसु के नाम से जानते हैं, इसी को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव माना गया है। नेक्स्ट टॉपिक हम बात करते हैं वनस्पति जगत के बारे में, रेगिस्तानी ओक। तो रेगिस्तानी ओक ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। रेगिस्तानी ओक की जड़ें लगभग 30 फीट नीचे चली जाती हैं। रेगिस्तानी ओक के तने की लंबाई लगभग 10 से 12 फीट होती है। इस पौधे के तने में जल संचित रहता है। जब स्थानीय निवासियों को पेयजल या संकट या फिर जल संकट पैदा होता है तो वे इसका प्रयोग करते हैं। तने से संग्रहित जल को पीने के लिए वे अपने साथ में एक चाकू और छोटी पाइप रखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका घटपर्णी या शिकारी पौधा। यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया एवं भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। यह पौधा मूलतः उन क्षेत्रों में पाया जाता है जहां मिट्टी में नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन की कमी होती है। यह पौधा मेंढकों, चूहे और कीड़े मकोड़ों एवं अन्य छोटे जीवों का शिकार करता है। यह पौधा एक लंबे घड़े की आकृति का होता है और उसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा हुआ होता है। इस पौधे से एक विशेष प्रकार की गंध निकलती है जिससे आकर्षित होकर ये जीव इसके पास आ जाते हैं और इसका शिकार बन जाते हैं। ये पौधा प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन भी बनाता है और वह भोजन फ्लोएम के माध्यम से पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचता है। घटपर्णी पौधे के उदाहरण होते हैं आपके निपेंथिस, यूट्रिकुलेरिया, डोसेरा। घटपर्णी पौधे में पत्तियां पाई जाती हैं और ये प्रकाश संश्लेषण का कार्य करते हैं, अतः इन्हें हम उत्पादक वर्ग में वर्गीकृत करते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। तो नेक्स्ट टॉपिक है आपका खिजड़ी। यह वृक्ष भारत में राजस्थान राज्य के थार के मरुस्थल में पाया जाता है।
इस पौधे की भी जड़ें गहरी होती हैं क्योंकि यहाँ भी पानी का अभाव होता है। खेजड़ी की लकड़ी में कभी दीमक या कीड़े नहीं लगते। खेजड़ी की फली का इस्तेमाल सब्जी बनाने में किया जाता है। इसके तने की छाल का इस्तेमाल दवा बनाने में किया जाता है। यह एक छायादार वृक्ष होता है और इसकी छाँव में, इसकी जो छाया होती है, यहाँ स्थानीय निवासियों के बच्चे खेलते कूदते हैं। यह रेगिस्तानी इलाके में पाया जाने वाला एक पेड़ होता है। यह राजस्थान राज्य का राजकीय वृक्ष है। इसकी जड़ें पानी या जल की तलाश में गहराई तक चली जाती हैं। यह एक बड़ा छायादार वृक्ष होता है जिसकी छाया में स्थानीय बच्चे खेलते रहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका लाइकेन। तो यह एक सहजीवी पौधा होता है। लाइकेन कवक एवं शैवाल के मध्य सहजीवता का परिणाम होता है। कवक में क्लोरोफिल नहीं पाया जाता, इसीलिए यह भोजन नहीं बना पाता है और सड़ी गली लकड़ियों पर ये उगता है। शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है और वह प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन भी बना लेता है, लेकिन उसके पास आधार या उगने का संकट होता है। कवक शैवाल को आधार प्रदान करता है और शैवाल कवक का भोजन होते हैं। लाइकेन, तो लाइकेन वायु प्रदूषण का प्राकृतिक सूचक होता है। जब वातावरण में SO2 या सल्फर डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ जाती है तो क्षेत्र में पाए जाने वाले लाइकेन सूख जाते हैं। इससे पता चल जाता है कि वायु प्रदूषण बढ़ गया है। SO2 gas होती है आपकी सल्फर डाइऑक्साइड, इससे होता है आपका स्टोन कैंसर और इसे हम स्टोन कैंसर गैस के नाम से भी जानते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पीपल के बारे में। तो पीपल एक विशाल छायादार वृक्ष होता है। पीपल 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। पीपल को बोधि वृक्ष भी कहा जाता है क्योंकि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति पीपल के वृक्ष के नीचे हुई थी। पीपल के वृक्ष की जड़ का विस्तार काफ़ी दूर तक होता है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका बरगद। तो बरगद एक विशाल छायादार वृक्ष होता है। इसकी छांव में विभिन्न प्रकार के जीव जंतु पक्षी रहते हैं एवं घोंसला बनाते हैं। बरगद के तनों से स्तंभ या मूल जड़ निकलती है जो तनों को सहारा देने का कार्य करती है। इसकी जड़ें काफ़ी दूर तक फैली हुई होती हैं एवं गहरी भी होती हैं। पीपल, बरगद, नीम को पर्यावरण का मित्र वृक्ष भी कहा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका यूकेलिप्टस। तो यूकेलिप्टस को पारिस्थितिकी तंत्र का या सामाजिक वानिकी का आतंकवादी कहा जाता है। 1976 में सामाजिक वानिकी दिवस मनाया गया। यह पौधा जल अधिक पीता है एवं जल का अपव्यय अधिक करता है। यह मूलतः ऑस्ट्रेलिया का पौधा है। इसे सफ़ेदा के नाम से भी जाना जाता है। इसकी जड़ें लगातार जल का अवशोषण करती हैं और इसकी पत्तियां जल का तेजी से बाष्पीकरण करती हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और एक बार आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।